Hello my dear students, कैसे आप सभी। तो आज हम बात करने वाले चैप्टर नंबर फाइव, बड़ा ही इजी चैप्टर है और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, क्योंकि इसमें जो बातें हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो आपके हर साल काम आने वाली हैं। अगर आपने फर्दर स्टडी की तो, तो भी आपके काम आएगा। ओके, तो सबसे पहले चैप्टर का नाम है Arithmetic Progression. क्या नाम है बच्चा चैप्टर का नाम? Arithmetic Progression. मैंने बहुत ही अच्छे से तुम्हारे लिए लिखा है। तो इसका मतलब, इसको हम सिंपली एक छोटे से नाम से भी जानते हैं जिसको हम एपी बोलते रहते हैं, ओ एपी, एपी, एपी। तो एपी को हम पढ़ने वाले हैं। देखो आपने टेबल पढ़ी है, टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री फोर जा एट और टेन, ट्वेल्व, ऐसे करके, ठीक है। ऐसे हम ये नंबर्स लिख सकते हैं। तो सर ये this is the collection of numbers, ठीक है। ये क्या है? नंबर्स का कलेक्शन। और जिसको कलेक्शन ऑफ नंबर्स है तो सही सर, टू फोर सिक्स एट ट्वेल्व ऐसे कुछ नंबर्स बनेंगे। तो ये नंबर्स एक कुछ ऑर्डर को फॉलो कर रहे हैं। ऐसे ही हमने कुछ नंबर नहीं लिखे कि टू लिख दिया, फिर सेवन लिख दिया, फिर थ्री लिख दिया, फिर फाइव लिख दिया, फिर नाइन लिख दिया, ऐसे कोई सीक्वेंस नहीं लिखा हमने। मीन्स ये कुछ रूल को फॉलो कर रहे हैं, तो इसलिए इनको हम बोलते हैं सीक्वेंस। क्या बोलते हैं? This is a sequence of numbers, ठीक है। तो ऐसे सीक्वेंस को ही हम एपी बोलेंगे। कब बोलेंगे वो समझना है। तो sir AP is a sequence. AP क्या है? एक सीक्वेंस है, पहली बात तो ये ध्यान में रखना है। ओके, देखो अगर आपके पास कोई सीक्वेंस लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो ये सीक्वेंस के अंदर अगर मैंने लिखा two four six eight ten and twelve for example, ठीक है, तो ये जो नंबर मैंने one two three four five six, six numbers हैं, ठीक है ना, these are the six numbers. तो इन सिक्स नंबर्स को अगर मैं देखूं तो ये इसकी फर्स्ट टर्म है, that is the first term, ठीक है ना, ये इसकी क्या है बच्चा? फर्स्ट टर्म। और ये जो फोर है ये इसकी सेकेंड टर्म बोल सकते हैं, इसकी दूसरी टर्म है। सिक्स हमारे पास यहाँ पे क्या है? थर्ड टर्म है। फोर एट क्या है हमारी फोर्थ टर्म है। टेन हमारी फिफ्थ टर्म है। ऐसे हम बोल सकते हैं ये सिक्स्थ टर्म है। तो यहाँ से हम सिक्स्थ टर्म पहुंचे। तो ऐसे करते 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 लास्ट में आप एक नया नाम सीखोगे जिसको हम एनथ टर्म बोलते हैं, कि कोई भी टर्म हो सकती है। N here is a natural number, ये भी ध्यान रखना। एन क्या है यहाँ पे? नेचुरल नंबर है, ठीक है, ये ध्यान रखना कि नेचुरल नंबर वाली कोई टर्म, मैंने कहा वन फिफ्टी एट टर्म, तो यहाँ पे ओके। तो नाउ यहाँ पे देखो ये फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म है। तो ऐसे अगर मैं तुम्हें छः नंबर दूं तो वो एपी कब होगा वो समझना। देखो सर फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म के बीच में, first term and second term के बीच में कुछ गैप होगा, ठीक है। मैंने कहा सेकंड टर्म और थर्ड टर्म के बीच में भी कोई गैप होगा। सिमिलरली थर्ड टर्म और फोर्थ टर्म के बीच में कुछ गैप होगा, और फिफ्थ टर्म और फोर्थ टर्म के बीच में भी कुछ गैप होगा, और फिफ्थ एंड सिक्स्थ टर्म, इन सब के बीच में कुछ गैप्स होगा यहाँ पे, ठीक है ना। अगर ये गैप आपका कोई नंबर आ रहा है तो यहाँ पे पर आप देखोगे तो फोर माइनस टू करके देखो टू आ रहा है, और फोर और सिक्स के बीच में भी टू का गैप है, सिक्स और एट के बीच में भी टू का गैप है, फोर और फिफ्थ के बीच में भी, फिफ्थ एंड सिक्स टर्म के बीच में सब में टू कॉमन है, है ना। तो अगर ये आपका डिफरेंस है, this is the difference between continue two terms या कॉन्जुकेटिव टू टर्म्स, तो अगर ये डिफरेंस इक्वल आता है तो ये एक एपी बन सकता है। क्या है ये? एक एपी बन है। ये these are the numbers are in AP, means when the difference between two numbers in a collection of numbers are equal is known as AP, और that sequence is also known as AP. Clear है? तो एपी के लिए सीक्वेंस चाहिए हमारे को नंबर्स का, और उन सीक्वेंस में टर्म्स के बीच में उनका इक्वल गैप होना चाहिए, उसी को हम बोलेंगे, अ, AP, Arithmetic Progression. तो दिस इज ए सीक्वेंस। पहली बात तो ये ध्यान रखना है कि ये एक सीक्वेंस ही है, ज़्यादा कुछ है नहीं। तो नाउ अब देखो ये फर्स्ट टर्म है, इसको हम बोलेंगे ए वन, और ए वन को हम बेसिकली ए ही बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ए। पहली बात ये ध्यान में रखनी है। जो सेकेंड टर्म आपकी होगी उसको आप बोलोगे ए टू, जो थर्ड टर्म होगी उसको ए थ्री, फोर्थ टर्म होगी उसको ए फोर, फिफ्थ टर्म होगी उसको ए फिफ्थ बोलेंगे, ए फाइव, और इसको बोलेंगे ए सिक्स। तो ये तो हमारा कुछ बेसिक्स हुआ। क्लियर है, समझ में आ रहा है ना? First term A one, A two, A three, A five ऐसे करते करते तो हमारे को पता चला सर एक ए पी जो हमारा होगा वो ऐसा होगा, A one comma A two comma A three comma A four comma A five, dot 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 लगा देंगे, लास्ट में लिख देंगे ए एन, कोई भी नेचुरल नंबर, ठीक है, कहाँ तक भी हो सकता है, collection of number is known as A P when, when कब, जब A two minus A one equal होगा A three minus A two. मतलब ये क्या लिख दिया सर, मैंने कहा देख इन दोनों का गैप और इन दोनों का गैप हमेशा डिफरेंस निकालोगे तो अज्यूम करते हैं कि ए टू बड़ा है, ध्यान से सुन लेना, ए टू क्या है, बड़ा है ए वन से, बाद में आ रहा है इसलिए, तो ए टू में से ए वन निकालो और फिर ए थ्री में से ए टू निकालो, that is the difference between both the terms, is also equals to A four minus A three is also equals to A five minus A four and similarly dot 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 बोल सकते हैं। सब का डिफरेंस क्या हो, इक्वल। तो बोले सर इस डिफरेंस को नाम ही दे दो ना, तो मैंने कहा इस डिफरेंस को बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। क्या बोलते हैं? कॉमन डिफरेंस, जिसको आप स्मॉल, स्मॉल कॉमन डिफरेंस, जिसको आप स्मॉल डी से रिप्रेजेंट करेंगे, this is the common difference. मैंने कहा ओके, इसका मतलब सर अगर ऊपर वाला Example 2 4 6 8 और 10 अगर हम समझें तो ये जो ए है हमारा, तो ये जो ए वन है, ये ए वन कैसे आया होगा? तो हमने कहा ए वन कैसे आया कि जब फर्स्ट टर्म में कुछ 2 जोड़ा तब। मैंने कहा ओके, मतलब इस 2 में 2 ऐड किया तो ए टू आया, क्या आया? ए टू, मतलब ए चाहिए हमारे को। बोले हाँ ए तो चाहिएगा। तो मैंने कहा ए थ्री कैसे आया होगा? तो आपने कहा फर्स्ट टर्म में डी दो बार जोड़ा तब जाके आपके पास ए थ्री आया। मैंने कहा कैसे प्रूव करके दिखाओ? मैंने कहा ये 2 है, 2 में टू, टू टाइम वो ऐड कर लो तो ये कितना हो गया 6। This is your A three और not, A one ए टू और ए थ्री। वेरी गुड, तो हमारे को समझ में तो आ रहा है सर। मैंने कहा पहला टर्म ए वन रहेगा, ए टू कैसे आएगा, जब पहले टर्म में आप एक उन दोनों में जो डिफरेंस है उसको ऐड कर दो। तो आपने कहा वेरी गुड सर, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। मैंने कहा अब देख, अब देख कलाकारी। बोले क्या कलाकारी करवा रहे हो? मैंने कहा सुनो, देखो आपने इतना तो पढ़ा कि सर टू टर्म्स के बीच में जो डिफरेंस होगा उसको हम क्या बोलेंगे, टू टर्म्स के बीच में डिफरेंस को अगर एक कलेक्शन ऑफ नंबर्स गिवन है उसमें सभी नंबर्स के बीच के डिफरेंस को क्या बोलते हैं, तो आपने कहा उसको तो कॉमन डिफरेंस बोलते हैं सर। क्या बोलते हैं? Common difference. मैंने कहा ओके, तो सुन, अगर आपके पास एक टर्म ए वन है, ए टू है, ए थ्री है और ए फोर है, तो अगर इन चारों टर्म्स को आपको चेक करना है कि these are in AP और नॉट, तो what you can do, you can do only that A two minus A one आएगा, वो इक्वल आना चाहिए A three minus A two के, और वो इक्वल आना चाहिए A four minus A three के, that both are all are D, common difference. बोले बस यही करना है। मैंने कहा हाँ, कुछ नहीं करना, ये निकालना है और इससे ये करना है। बोला एक सर इसमें कुछ फॉर्मूला होता है। मैंने कहा क्या, कौन सा फॉर्मूला होता है? बोले सर सिंपल सा एक फॉर्मूला होता है। मैंने कहा क्या? मैंने कहा देखो, आपको फर्स्ट टर्म को ए बोलोगे, दैट इज ए वन को हम क्या बोलेंगे, ए। ए टू कैसे निकालेंगे? फर्स्ट टर्म में डी को ऐड करेंगे। मैंने कहा वेरी गुड। ए थ्री कैसे निकालेंगे सर? ए टू में भी डी ऐड कर दो या फिर फर्स्ट टर्म में डी टू टाइम ऐड कर दो। बोले ओके, बात तो एक ही। बोले कैसे? मैंने कहा ए टू की जगह क्या लिखो, ए प्लस डी लिख सकते हो ऊपर से। बोले हाँ, प्लस डी एक्स्ट्रा चल रहा है, या फिर ए प्लस टू डी बोल दो इसको और ये हो जाएगा ए प्लस टू डी। बोले हाँ सर, थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है। मैंने कहा फोर्थ टर्म कैसे निकाली होगी? बोले थर्ड टर्म में टू डी ऐड करने पे। तो मैंने कहा इसको तो ऐसे लिख सकता है A plus two D, third term क्या है आपकी, A plus two D plus D, that is A plus three D. बोले ओके। देखो भाई, मैं सिंपली अगर तुम्हारे को ये Example याद है टू फोर सिक्स एट वाला, तो इसी से समझ जाओ। पहली टर्म टू है, दूसरी टर्म फोर कब आई, जब टू में टू ऐड किया। सिक्स कब आया होगा, जब मैंने इस फोर में टू ऐड किया होगा। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे? समझ पा रहे हो? ओके, मैं यहाँ पे एक नई फाइल ऐड कर लेता हूँ तुम्हारे लिए, फिर तुम्हारे को और भी अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। ओके, नाउ देखो, हम तुम्हारे लिए एक नई फाइल ऐड कर रहा हूँ मैं कि देखो सर सिंपल सी बात है, अगर आपने एक नंबर लिखा टू फोर सिक्स एट और टेन, अगर आपका ए टू है और डी कितना है, टू है, दोनों सब में डिफरेंस टू टू का है ना, टू से फोर, फोर से सिक्स, सिक्स से एट, एट से टेन। बोले ओके, तो आपको अगर पहली टर्म ए वन लिखनी है तो दैट इज ए टू है आपकी। बोले ओके, मैंने कहा फोर लाना है तो ए टू कितना है अभी के लिए फोर, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, पहली टर्म में मैंने डी को ऐड किया, टू को ऐड किया, बोले ओके। ए थ्री कैसे लिख सकते हो, दैट इज सिक्स, तो आपने कहा सेकेंड टर्म में टू को ऐड किया, मतलब फोर में टू ऐड किया तो सिक्स आता है कि नहीं आता, आता है। तो इसका मतलब ए टू कितना है आपका, A two A plus D है, और इस टू की जगह मैं डी लिख दूँ क्या, बोले हाँ डी।
या फिर मैं इसको ऐसे तुम्हें सिंपली और भी सिंपल समझाऊं तो आप ऐसे बोल सकते हो, सर आपने फोर में टू ऐड किया तब ए थ्री आया, बोले ओके, तो इसको आप लिखो A two plus D that is equals to A plus D plus D is equals to A plus two D. मैं एक चीज़ समझा रहा हूँ फॉर्मूला कैसे आया वो बस। ए फोर कैसे आया होगा सर, एट है तो एट कैसे आया, पहली वाली टर्म सिक्स में टू ऐड करने पे आया, बोले ओके, तो मैंने कहा ए थ्री में डी ऐड करने पे आया, और ए थ्री अभी अभी पता किया था क्या है, ए प्लस टू डी, और उसमें आपने डी ऐड कर दिया, that is A plus three D हो गया, बोले ओके सर। तो सिमिलरली ए फाइव तुम आइडिया लगाओ, अगर ए वन निकाल रहे हो तो डी है ही नहीं, ए टू निकाल रहे हो तो डी एक बार ऐड हुआ, ए थ्री निकाल रहे हो तो डी दो बार ऐड हुआ, ए फोर निकाल रहे हो तो डी तीन बार ऐड हुआ, मतलब एक कम बार डी ऐड हो रहा है। तो ए फाइव निकालेंगे तो ए प्लस फोर डी लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे, बोले ओके। मैंने कहा ए टेन निकाल, क्या लिखेगा, तो आपने कहा ए प्लस जितना निकाल रहे हो उससे एक कम टाइम डी ऐड कर दो, आपने कहा very good, A plus nine D कर देंगे। मैंने कहा इसी तरह अगर ए एन निकाल रहे हो तो क्या करोगे, फंसा दिया सर, एन माइनस वन कितना होता है, मैंने कहा नहीं पता, तो आप सिंपली लिखो ना A plus N minus one time D. Okay sir, तो this is our formula to calculate nth term of any AP if there you know about A and D. मतलब आपको एक एपी देगा, उस एपी का फर्स्ट टर्म पता होना चाहिए और डी पता होना चाहिए कि कॉमन डिफरेंस क्या है, तो आप उसकी कोई भी टर्म पता कर सकते हो। एन की जगह आप वन टू थ्री फोर से लेकर इनफाइनाइट तक लिख सकते हो प्लस के numbers that are whole numbers, ठीक है। कुछ भी, जैसे अगर मैंने तुम्हें कहा ए फिफ्टीन पता करना है तो आप क्या कहोगे सर, देखो फॉर्मूला होगा A plus fifteen minus one into D. A हमारा इस क्वेश्चन में टू है प्लस फोर्टीन इंटू टू, तो ये हो जाएगा टू प्लस फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, that is thirty. कितना हो जाएगा थर्टी। तो ए फिफ्टीन कितना आएगा थर्टी। तो हम कोई भी टर्म निकाल सकते हैं। तो this is our formula for calculate nth term, ठीक है। जनरल टर्म कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर है ये बात? तो ये तो हमारा पहली एक्सरसाइज के लिए कुछ बेसिक बातें हैं जिसको, जिसकी हेल्प से हम कुछ भी कर सकते हैं। अब देखो, अगर कोई तुमसे पूछे ए, ए एन माइनस वन टर्म बताओ क्या होगी, तो आप क्या कहोगे, देखो ए प्लस एन की जगह रख दो N minus one minus one into D, simple सी बात है। Now solve करो, A plus N minus one minus one into D, तो this is A plus N minus two D. Clear है? नाउ कोई भी टर्म निकालनी हो तो हमें सिंपल सा यही काम करना है कि इस फॉर्मूले में एन की जगह माइनस वन पुट करना है। नाउ अब इसने कुछ फॉर्मूले लिखे हैं कि आपके पास ए एन कैसे आएगा और ए टू कैसे आएगा, ए थ्री कैसे आएगा, हम सब एग्जाम्पल्स में डिस्कस करेंगे। तो फटाफट एक्सरसाइज फिफ्टीन पॉइंट फाइव पॉइंट वन का एग्जाम्पल प्रूव करते हैं। तो पहला एग्जाम्पल आपकी नज़रों के सामने ये रहा।
Now write the first three term in each of the sequence defined by the following. Now यहाँ पे एपी की बात नहीं कर रहा, सीक्वेंस की बात कर रहा है, इसका मतलब आपको एपी चेक नहीं करनी, ध्यान से सुन लेना। ये क्या कह रहा है, अगर आपको एनथ टर्म पता है, ए एन पता है, कुछ इस फॉर्म की है, तो आपकी फर्स्ट थ्री टर्म्स बताओ इस सीक्वेंस की क्या होगी, नॉट एपी, ओनली सीक्वेंस। तो आपने कहा देखो इसके सॉल्यूशन में मैं लिखूंगा at n is equal to 1, that is the first term, n is a number of terms, okay. तो अगर आपने लिखा तो ए वन बना, that is 3 into 1 plus 2 बना बच्चा, that is 3 plus 2 is 5, okay. मैंने कहा सेकंड टर्म निकालना तो ए टू लिखना पड़ेगा और एन की जगह मैंने क्या लिख दिया 2, तो आप लिखोगे एट, सॉरी मैंने वहाँ बातें नहीं लिखी हैं, at n is equals to 2 for second term, तो we can write a two equals to 2 into 1 plus 2, that is क्या कर दिया मैंने, सॉरी 3 इंटू 2 करना है ना, हाँ मैं सोच रहा ये क्या लिख रहा हूँ मैं ना, 3 into 2 that is 6 plus 2 is 8, दो टर्म लिख दी। अगर आपसे थर्ड टर्म पूछ रहे हैं तो आप क्या लिखोगे, at n is equals to 3, at n is equals to 3, तो ए थ्री क्या हो जाएगा बताइए, that is 3 तो पहले से है, इंटू 3 और हो जाएगा plus 2, that is 9 plus 2 is 11। अब देखो एक सीक्वेंस बना है that is 5 comma 8 comma 11, तो आपको लग रहा है एक एपी है, बोले हाँ सर लग तो रहा है, फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म के बीच में 3 का डिफरेंस है, सेकंड टर्म और थर्ड टर्म के बीच में भी 3 का डिफरेंस है, डिफरेंस सेम है तो ये सीक्वेंस क्या बन गया, एपी बन सकता है, बट अभी तक एपी की बातें कर नहीं रहा है, कंफ्यूज मत होना, अभी एपी नहीं पूछ रहा है, बाद में पूछेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो फिर पार्ट 2 देखो, इसका पार्ट 2 में तुम्हें क्या कर रहा है सर, एन सॉल्यूशन लिखो, तो एन इज इक्वल्स टू क्या ले लो 1, तो ए वन क्या हो जाएगा, that is 1 का square plus 1, that is 1 plus 1 is 2। मैंने कहा ओके। ए टू निकालना है तो क्या लिखना पड़ेगा, ए टू, तो आप कहोगे 2 का स्क्वायर कर दो प्लस 1 कर दो, that is 4 plus 1 is 5। मैंने कहा ओके। अगर आपको ए थ्री निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, 3 स्क्वायर, क्योंकि एन स्क्वायर बोला है, plus 1 that is 9 plus 1 is 10। अब सीक्वेंस तो क्या बना है 2 कोमा 5 कोमा 10, क्या आपको लगता है ये सीक्वेंस एपी हो सकता है? बोले सर लग तो नहीं रहा। बोले क्यों? बोले 5 और 2 के बीच में 3 का गैप है और 5 और 10 के बीच में 5 का गैप है, और गैप इक्वल नहीं आया तो ये एपी तो नहीं है, बट ये सीक्वेंस तो है, सीक्वेंस तो है। ओके, हमने कहा ठीक है। नेक्स्ट देखो फिर एग्जाम्पल नंबर 2 देखो, क्लियर हो पा रहा है? चलो, write the first 3 term of the sequence defined by a n is this. मतलब आपको कह रहा है कि ए एन की वैल्यू क्या है, माइनस वन की power n minus one into two n है।
ऐसा कुछ किसी भी सीक्वेंस की एनथ टर्म है तो एनथ टर्म से तो हम first term, second term, fourth term कुछ भी निकाल सकते हैं। बोले कैसे? मैंने कहा एन की वैल्यू पुट करके निकाल ले। तो इसने फर्स्ट टर्म पूछी है, तो आप कहोगे at n is equals to one हम लिखेंगे ए वन is minus one की पावर वन माइनस वन, ठीक है, इंटू टू की पावर वन। तो हम लिखेंगे देखो माइनस वन की पावर जीरो इंटू टू की पावर वन को बोलते हैं टू, और किसी की भी पावर अगर जीरो होती है तो उसकी वैल्यू वन होती है, तो वन इंटू टू is to. तो इस पर्टिकुलर सीक्वेंस जिसका एनथ टर्म ये होगा उसकी फर्स्ट टर्म क्या होगी? फर्स्ट टर्म होगी टू। अब हमारे को इस Example में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, या फर्स्ट फाइव टर्म्स पूछी इसने ना, मैंने तभी चेक किया कि यार फर्स्ट टर्म के लिए Example क्यों दिया होगा, फर्स्ट फाइव टर्म। तो हम कहेंगे फिर at n is equals to two के लिए क्या लिखना पड़ेगा, तो आपने कहा a two equals to minus one की power two minus one into two की पावर टू। ध्यान से देख लो भाई, कोई डाउट हो तो कमेंट करना मुझे। तो you can write minus one की पावर वन इंटू टू की पावर टू is to की पावर टू। तो माइनस वन की पावर वन तो minus one into four that is minus four. तो इस सीक्वेंस की सेकेंड टर्म क्या हो जाएगी, माइनस फोर। अगर at n is equal to three that is for third term, तो आप लिखोगे ए थ्री कितना होगा बताइए जरा, माइनस वन की power three minus one into two की पावर थ्री। देखो बच्चा ये हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर इंटू टू की पावर थ्री का मतलब है two into two into two, पहले बता देता हूँ कैसी वो कन्फ्यूजन हो, और माइनस वन का स्क्वायर। अब एक बात याद रखना, यहाँ पे एक रूल बता रहा हूँ, गोल्डन रूल, कि किसी भी नेगेटिव नंबर की पावर अगर इवन नंबर है तो उसका आंसर प्लस में आएगा, और किसी भी नेगेटिव नंबर की पावर अगर ओड नंबर है तो आंसर नेगेटिव में आएगा। मतलब अगर माइनस वन की पावर वन थर्टी एट है तो आंसर प्लस वन आएगा, और माइनस वन की पावर वन थर्टी फाइव है या इलेवन हंड्रेड थर्टी फाइव है तो माइनस वन ही आएगा। बोले ऐसा होगा, मैंने कहा ऐसा ही होगा, घबरा मत। कब होगा, कैसे याद रखना है कि किसी भी नेगेटिव नंबर की पावर अगर इवन नंबर है तो, तो आंसर प्लस आएगा, ओड है तो माइनस। तो यहाँ से आंसर आएगा वन इंटू टू टू जा फोर टू जा एट, वन इंटू एट is eight, not one point eight नहीं है भाई, ये वन इंटू एट है। ओके, अब हमारे को फोर्थ टर्म निकालनी है, तो at n is equal to four, a की वैल्यू क्या आएगी, ए फोर क्या हो जाएगा, माइनस वन की power four minus one into two की पावर फोर। तो you can write this is minus one की power three into two into two into two into two, चार बार। तो you can write this is minus one because minus one की पावर थ्री है इंटू टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटीन। तो ए फोर कितना हो जाएगा, minus sixteen. Now at n is equals to five हमें फिफ्थ टर्म निकालनी है, तो ए फाइव क्या होगा, माइनस वन की power five minus one into two की पावर फाइव। तो you can write this is minus one की power four into two into two into two into two into two. Okay, तो ये हो जाएगा प्लस वन। क्यों हुआ? क्योंकि माइनस के नंबर की पावर क्या है, इवन नंबर है, फोर एक इवन नंबर है, इंटू टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू, तो आंसर आएगा प्लस थर्टी टू। तो ये जो सीक्वेंस है इसकी फर्स्ट फाइव टर्म्स हो जाएंगी आपकी two comma minus four comma eight comma minus sixteen comma thirty two. अब आप देख रहे हो जब भी आपको माइनस वन की पावर कुछ लानी है तो एन माइनस वन लिखते जाओ। अगर एक नंबर प्लस का, दूसरा माइनस का, फिर प्लस का, फिर माइनस का चाहिए। और अगर पहला माइनस का चाहिए तो क्या करोगे, एन की पावर वन रख, माइनस वन की पावर एन ही रख लो। ओके, चलो नेक्स्ट देखो, what is the eighteenth term of the sequence defined by a n. अब देखो डायरेक्ट एटीन्थ टर्म ही पूछ ली तुमसे, तो तुमने कहा देखो हमारे क्वेश्चन कह रहा है कि ए एन की वैल्यू है n into n minus three upon n plus four है। मैंने कहा ओके, हमें एट एन की वैल्यू एटीन निकालनी है। एन की वैल्यू अगर एटीन होगी तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, तो आपने कहा सो ए एटीन क्या होगा, that is represent eighteenth term of A P sequence, sorry not A P. तो you can write eighteen into eighteen minus three upon eighteen plus four. तो अब अब देखो कईयों का मन करेगा एटीन से एटीन काट देता हूँ, फोर से टू टाइम और नाइन टाइम ऐसे करके काट ले। नो बेटा, ऊपर वाला तो प्रोडक्ट में है, बाहर ये एटीन ये कट सकता है, बट ये नीचे वाला प्लस में, तो इसको लिखना पड़ेगा eighteen into fifteen upon twenty two, ठीक है। हाँ ना अब टू से काटो, ये इलेवन टाइम कटेगा और ये कटेगा नाइन टाइम। अब ये नंबर नहीं कटेंगे तो इनका प्रोडक्ट करना पड़ेगा। नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर और नाइन और four thirteen, one thirty five by eleven. और इसको सोल्व कर लेते हैं, इलेवन वन जा इलेवन, वन थर्टी फाइव में इलेवन का डिवाइड कर लेते हैं ना, इलेवन वन जा इलेवन माइनस किया ट्वेंटी फाइव, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू माइनस किया थ्री आया और डेसिमल लगाया जीरो आया, तो ट्वेल्व पॉइंट कुछ आ रहा है, नहीं ये यही लिखा हुआ है, बट इसका आंसर ट्वेल्व पॉइंट टू सेवन ये आ सकता है, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट टू सेवन आ सकता है मे बी सीक्वेंस की एटीन टर्म, बट ये टर्म फ्रैक्शन में ज़्यादा पूछेगा हमसे, फ्रैक्शन में पूछा है तो हम फ्रैक्शन में लिख देंगे। नेक्स्ट देखो फिर example number four, a sequence is defined by this. ओह इतना बड़ा, मतलब एक सीक्वेंस है ए एन की फॉर्म में जिसकी एक सीक्वेंस की एनथ टर्म इस टाइप से है, तो बोल सकते हैं सर वो डिफाइन ही ऐसे हो रहा है, ओके, उसको ऐसे ही बोल सकते हैं, इसकी फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म ऐसे कुछ कैलकुलेट करते हैं। So that the first three term of the sequence are zero and all other terms are positive. पहली थ्री टर्म्स क्या है, जीरो है, एंड बाकी की सारी टर्म्स क्या होंगी, पॉजिटिव होंगी। तो हमने कहा यार बहुत ही ईजी है, तो बोले कैसे, मैंने कहा देख अगर n is equals to one रखेगा तो ए वन आएगा वन का, तो वैल्यू होगा वन का cube minus six into one का square plus eleven into one minus six. बोले ओके। मैंने कहा देख वन का क्यूब वन होता है माइनस सिक्स इंटू वन होगा, बोले ओके, प्लस इलेवन वन जा इलेवन माइनस सिक्स, और इसको लिखेंगे one minus six plus eleven minus six. तो देखो प्लस का वन है प्लस का इलेवन है तो प्लस के ट्वेल्व हो गए, माइनस के सिक्स और माइनस के six minus twelve that is zero आ गया। N is equals to two निकालेंगे तो कहेंगे ए टू कितना होगा, बोलो पहली थ्री टर्म जीरो होनी चाहिए, तो पहले देख लेते हैं हो रही है कि नहीं हो रही, शो करना है दिखाना है उसको। तो आपने कहा ए टू निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, तो टू का क्यूब लिखेंगे माइनस सिक्स इंटू टू का स्क्वायर लिखेंगे प्लस इलेवन इंटू टू लिखेंगे माइनस सिक्स लिखेंगे। तो ये होगा टू का क्यूब होता है बच्चा eight minus six into two का स्क्वायर फोर, सिक्स का स्क्वायर मत कर देना यार, ठीक है ना, प्लस इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू माइनस सिक्स, ट्वेंटी टू और एट कितने होते हैं थर्टी, माइनस सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और माइनस के सिक्स, तो दैट इज जीरो और not, yes twenty four minus के और माइनस के सिक्स माइनस के थर्टी होते हैं। Now n is equals to three भी कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ए थ्री कितना होगा, थ्री का cube minus six into three square plus eleven into three minus six. Three का क्यूब बच्चा ट्वेंटी सेवन होता है, थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा twenty seven minus six into nine plus thirty three minus six. तो बताओ ट्वेंटी सेवन और थर्टी थ्री कितने होते हैं, थर्टी थर्टी सिक्सटी हो जाएंगे, माइनस सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और माइनस के six, that is also equal zero, yes. तो हमने ये तो प्रूव कर लिया कि इसकी फर्स्ट सेकंड और थर्ड टर्म इस पर्टिकुलर सीक्वेंस की जीरो है। एपी नहीं बोल रहा, सीक्वेंस बोल रहा है, collection of numbers is sequence defined a rule. Okay now and all other terms are positive. अब कोई भी टर्म इसकी क्या हो सकती है, पॉजिटिव हो सकती है। बोले हमने देखो सर अगर ऑल अदर टर्म्स की बात करें तो अगर मान लो मैं इसकी फोर्थ टर्म कैलकुलेट करने जाऊँ तो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, बट एक बार चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे, देखो मैं बोला ए फोर निकालनी है इसकी, तो क्या होगी, फोर का cube minus six into four square plus eleven into four minus six. अब देखो मैं केसी की हेल्प लेके फटाफट कैलकुलेशन कर लेता हूँ ताकि हमारी कैलकुलेशन बड़ी नहीं हो। तो फोर का क्यूब तो मेरे हिसाब से सिक्सटी फोर हो रहा है, four into four into four sixty four, that is sixty four minus six into sixteen, six into sixteen that is also equals to ninety six minus के नाइन्टी सिक्स प्लस के फोर्टी फोर और माइनस के सिक्स। तो सिक्सटी सिक्स और फोर प्लस फोर एट और six plus four ten, one hundred eight minus ninety six और सिक्स दोनों मिला के कितने होंगे वन हंड्रेड टू। तो आंसर कितना आया सिक्स, मतलब फोर्थ टर्म क्या आ रही है सिक्स। तो देखो सर हमारे को यहाँ पे क्या कर रहा है कि अगर मैं ऐसे बोलूँ कि ये ए की पावर एक फोर्थ टर्म क्या आ गई है, सिक्स आ गई है, इसका मतलब अब ये वैल्यू बढ़ने लगी है। एक तरीका तो ये हम बोल सकते हैं, बट एक तरीका ये भी है सर, इस क्यूबिक को अगर आप देखो, ये क्या है, क्यूबिक है। इस क्यूबिक की अगर आप फैक्टर करो तो इसके फैक्टर बच्चा ये हो रहे हैं n minus one into n minus two into n minus three. अब आप देखो जब वन रखा तो ये नंबर जीरो बन गया था, तो जीरो इंटू जीरो, टू रखा तो ये हो गया, थ्री रखा तो ये हो गया। बट अगर आप फर्दर कोई नंबर लिखोगे तो कोई भी तीनों में से कोई भी टर्म जीरो नहीं होगी, ठीक है। तो कोई भी टर्म जीरो नहीं होगी तो नंबर पॉजिटिव आएंगे, क्योंकि नेगेटिव तो बन ही नहीं सकते ना, थ्री से बड़ा नंबर रखते ही प्लस वन बन रहा है, समझ में आ रहा है क्या? यस। और सर इसकी वजह से हम बोल सकते हैं कि सर इसकी हमेशा वैल्यू, इस सीक्वेंस की पहली थ्री वैल्यू जीरो आएंगी, बाकी कोई भी जीरो नहीं आएगी। अब बोला यार सर इसी से रिलेटेड पूछ और कंफ्यूजन दे रहा है हमारे को। मैंने कहा क्या दे रहा है बता मेरे को जल्दी से। बोले देखो सेवन्थ वाले, let a sequence be defined by a one is three a n this. बोले एक सीक्वेंस की ए वन आपको थ्री दे रखी है। मैंने कहा ये क्या होता है? बोला फर्स्ट टर्म। मैंने कहा वेरी गुड, ए एन भी दे रखी है, that is three a n minus one plus one, okay, for all n equals to n is greater than one, मतलब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन होनी चाहिए इसमें, वन मत रखना। मैंने कहा क्यों? बोले ए वन रखते ही ए जीरो बन जाएगा जो आपको पता नहीं है, ए जीरो आपको पता नहीं है और ए जीरो नहीं पता है, ऑब्वियसली बात है, ठीक है ना, क्योंकि जीरो कोई टर्म ही नहीं होती है, जीरो इसमें जीरो टर्म कुछ नहीं होती है। तो मैंने कहा ठीक है, हम आपकी बातों को नज़रअंदाज नहीं करेंगे, हम एक काम करते हैं, हमारे को क्या कर रहा है, list let a sequence be defined, find the first four term of the sequence. तो मैंने कहा फर्स्ट टर्म तो पता है, तो आगे की फोर टर्म और निकाल लेते हैं। तो ए टू निकालना चाहें तो eight n is equals to two लिखेंगे। तो हमने कहा ए टू क्या बनेगा, three into a two minus one plus one, तो three into a one plus one. मैंने कहा ए वन तो अभी अभी बताया है क्वेश्चन ने मुझे, कितना बताया है थ्री, तो three into three plus one, जिसको मैं लिख सकता हूँ nine plus one is ten. तो ए टू कितना हो गया हमारा टेन। बोले ओके, कोई भी सीक्वेंस देखो, ये क्वेश्चन आपको क्या सिखाना चाहते हैं, ये क्वेश्चन आपको सिखाना चाहते हैं कि कभी भी एनथ टर्म की हेल्प से किसी भी एपी या सीक्वेंस में आप कोई भी टर्म पता कर सकते हैं एन की वैल्यू पुट करके, ठीक है। अब आपको क्या करना है, देखो अब आपको थर्ड टर्म पता करनी है तो आप एन की जगह क्या लिखोगे, three, at n is equals to three. तो रख के देखो इसमें three into a three minus one plus one, that is three into a two plus one. A two अभी पता किया ना आपने, हाँ, three into ten plus one, that is thirty plus one is thirty one. इसका मतलब ए थ्री भी आपने पता कर लिया, कितना आया है आपका थर्टी वन। तो अब एक और टर्म पता कर लो, n is equals to four. मेरे हिसाब से फोर्थ ही टर्म पता करनी होगी, फर्स्ट टर्म तो पता है, यस। ए फोर पता करने के लिए क्या लिखोगे, four sorry three into Three into a four minus one plus one that is three into a three plus one. अब मुझे बताओ थ्री इंटू ए थ्री कभी कितना पता किया तुमने, थर्टी वन प्लस वन, तो ये हो गया थर्टी थ्री थ्री ज़ा nine, ninety three plus one that is ninety four. तो इस पर्टिकुलर सीक्वेंस की कंटिन्यू फर्स्ट फोर टर्म्स हैं three, ten, thirty one and ninety four. And met you can say this is not a, not a, जल्दी बताओ क्या नहीं है ये सर, थ्री टेन थर्टी वन ये एक सीक्वेंस है बट ये एक एपी तो नहीं है। एपी के लिए हमने एक बात सीखी थी कि कॉमन डिफरेंस इक्वल होना चाहिए। Last but not the least, example number six, let a sequence be defined as a one is this, a two is this and a n this. मैंने कहा ठीक है, ए वन कितना है, वन है, ए टू कितना है, वन है, और ए एन कितना दे रखा है तुम्हारे को, a n minus one plus a n minus two. बोले ओके, तो for l all n is greater than two, n की वैल्यू ग्रेटर देन टू रखोगे तभी ये काम करेगा, अदरवाइज ये काम ही नहीं करेगा। मैंने कहा ठीक है, find a n plus one upon n a n four n is equals to one two three four. ये क्या कंफ्यूजन कर दिया यार बाबा तूने। तो बोले देखो सर कुछ नहीं करना हमें, सिंपल सा। मैंने कहा क्या करना है, बोले सबसे पहले ए एन पता है क्या आपको? मैंने कहा हाँ यार ये तो क्वेश्चन में ही दे रखा है। बोले ठीक है, नीचे तो ए एन ही आएगा, बट ऊपर बोल रहा है ए एन प्लस वन निकालना है। मैंने कहा ये तो मैंने तुम्हें एग्जाम्पल में समझाया क्या? बोले हाँ। कैसे निकालोगे? कुछ नहीं करना, इस वाली पूरी वैल्यू के अंदर एन प्लस वन लिख दो। तो मैंने कहा ठीक है, a n plus one mine sorry plus one minus one plus a n plus one minus two. Okay solve करो, that is a n plus one minus one plus a n plus one minus two, जिसको हम सोल्व करेंगे तो आएगा a n plus a n minus one, that is your a n plus one. Okay, तो हमने कहा देखो हमने ए एन प्लस वन भी निकाला और ए एन माइनस वन भी निकाला। अब कई बच्चे कह रहे हैं सर ये तो बड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है, तो और क्या करें? मैंने कहा देख एक तरीका तो ये है, अब तू क्या निकालेगा, ये वाली टर्म निकालेगा a n plus one upon a n. तो आपको क्या करना है, that is a n plus a n minus one upon a n minus one plus a n minus two. अब बोला सर ऐसे करने से क्या हुआ? मैंने कहा यहाँ पे जब तूने एन की वैल्यू थ्री रखनी है, टू तो नहीं रख सकता, तो थ्री रखेगा तो आपके पास नीचे से तो कोई वैल्यू आएगी नहीं। ध्यान से देखो इधर से कोई वैल्यू आ सकती है? बोले आ सकती है। मैंने कहा ए थ्री आएगा और यहाँ पे ए फोर आएगा, तेरे को वैल्यू ही नहीं पता। तुझे क्या करना है, सिंपल सा देखो ए वन ए टू तो आपके पास है, आप पहले इस फॉर्मूले से a three a four a five निकालो। तो हम कहेंगे इसके अंदर at n is equals to three लिख देते हैं, तो आएगा a three that is equals to a three minus one plus a three minus two is a two plus a one, a two हमारे को क्वेश्चन में दे रखा है वन, ए वन भी वन, दैट इज टू। मैंने कहा ओके। ए फोर निकालना है तो a four minus one plus a four minus two that is a three plus a two. A three हमने अभी पता किया था टू आया है और ए टू अपने पहले से पता है वन है तो दैट इज़ थ्री। मैंने कहा ठीक है, ए फाइव फोर पता कर ले, मन कर रहा है मेरा, तो a five minus one plus a five minus two is a four plus a three is a four है थ्री और ए थ्री है टू, दैट इज़ फाइव। अब क्या करना है, मैंने कहा कुछ नहीं करना तेरे को, सिंपल था, तू बैठे बैठे देखता जा क्या करता हूँ मैं, बस उतना ही देख ले। दिख रहा है सबको? अब देखो तुम्हें क्वेश्चन बोला कि इसकी वैल्यू पता करके दिखाओ, इसकी वैल्यू कब, जब एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर है। तो मैंने कहा ठीक है, तो मैंने कहा a n plus one upon a n at n is equals to one, तो हम लिखेंगे that is a one plus one upon a one is a two upon a one. तुम्हें ए टू पता है वन, ए वन पता है वन इज वन। बोले okay, a n plus one upon a n की value n is equals to one पे क्या आएगी वन। मैंने कहा ठीक है। N at n is equals to two पे क्या आएगी, मैंने कहा ठीक है, देखो a two plus one upon a two, two plus one three है ना, तो a three upon a two, a three कितना पता क्या था, अभी पता क्या था टू आया, तो two upon one is two. Clear है ना। अब तुम्हें n at n is equals to three पे पता करनी है, तो आप क्या कहोगे ए थ्री प्लस वन, ये लिखा ना एन प्लस वन, तो three plus one upon a n that is n is three is a four by a three. तो आपने कहा ठीक है, ए फोर कितना है थ्री, ए थ्री कितना है टू, तो ये वैल्यू आ गई थ्री बाय टू। नाउ अब हमें लिखना है at n is equals to four, क्योंकि इस पर्टिकुलर वैल्यू पे चार वैल्यू पूछ रहा है वो तुमसे, n is equals to one two three four. Now तो आप लिखोगे a four plus one upon a four is a five upon a four. अरे वाह, अपना तो ए फाइव काम में आ गया, that is five by three. कितना आ गया फाइव बाई थ्री। तो ऑब्वियसली मेरे हिसाब से तुम्हें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो नहीं आएंगी, नया चैप्टर है मैं मानता हूँ, बट इतना डिफिकल्ट भी नहीं है यार, इसको अदरवाइज मत लो। फिर भी कोई डाउट हो कमेंट कर देना, और अपने दोस्तों के साथ ये चैनल ज़रूर शेयर करना ताकि उनकी भी rd Sharma पढ़ने में हेल्प हो जाए और मेरा भी थोड़ा मोटिवेशन बढ़े। लाइक शेयर कमेंट करते रहा करो। Thank you, have a nice day.